गुरुवार को भारतीय विदेश मंत्रालय ने कहा कि वह मालदीव के साथ अपने विकास के एजेंडे को आगे ले जाने के लिए प्रतिबद्ध है। भारतीय विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता randhir jaiswal का ये बयान ऐसे समय आया है जब मालदीव और भारत के बीच तनाव चल रहा है और मालदीव ने बीते दिनों कहा कि 15 मार्च तक भारत के सैनिकों को मालदीव छोड़ना होगा। प्रेस कॉन्फ्रेंस में पूछे गए एक सवाल के जवाब में उन्होंने कहा, मालदीव के विकास में सहयोग देने वाले साझेदार के रूप में जो कुछ भी हो सकता है हम करेंगे। मालदीव की ओर से भारतीय सैनिकों को देश छोड़ने की डेडलाइन देने के मामले पर उन्होंने कहा कि इस बारे में भारत मालदीव के बीच कोर ग्रुप की दूसरी बैठक में चर्चा होगी। 14 जनवरी को भारत और मालदीव ने कोर ग्रुप की बैठक हुई थी। इस बैठक में मालदीव में तैनात भारतीय सैनिकों के मुद्दे पर चर्चा हुई थी। ये सैनिक भारत की ओर से मालदीव को दिए गए जहाजों की मेंटेनेंस और उसकी देखभाल के लिए तैनात किए गए गए हैं। जायसवाल ने कहा, दोनों ही पक्षों के बीच बातचीत हो रही है और एक व्यवहारिक समाधान तलाशने की कोशिश हो रही है ताकि हमारे सैनिक भारतीय एविएशन प्लेटफॉर्म का ऑपरेशन जारी रख सकें और मालदीव को लोगों को मानवीय सहायता देते रहें। कोर ग्रुप की अगली बैठक भारत में होगी और जिसमें इस बातचीत को आगे लेकर जाएंगे। हालांकि ये बैठक कब होगी, इस तारीख को लेकर कोई जानकारी नहीं दी गई।